नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। आज एक तेरह तारीख की थर्टीन ऑफ़ नवंबर 2023 की हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट है, जिसमें ज़ीरोधा एक कंपनी है जो शेयर मार्केट से ट्रेडिंग से संबंधित कंपनी है। इसके सीईओ नितिन कामत का एक लेख है, नितिन कामत का व्यू है। उसमें एक टर्म आया Pig Butchering. Pig Butchering क्या चीज़ होता है? तो Pig Butchering वास्तव में एक चाइनीज टर्म है, जिसका नाम जो आया चाइनीज वर्ड से आया हुआ है झू जाई, Z H U Z A I, झू जाई। इसका मतलब होता है टू स्लाटर अ पिग। अब यहाँ पर ये जो नितिन कामत जो कह रहे हैं, इनका इस पिग स्लॉटरिंग से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये शेयर मार्केट संबंधित जुड़ी हुई कंपनी है, ट्रेडिंग शेयर बाजार संबंध, तो इसका संबंध इस टर्म का शेयर या फाइनेंशियल संबंध है, वित्तीय संबंध है। जैसे एक पिग को स्लॉटर करने से पहले खूब खिलाया पिलाया जाता है और फिर जब वो मोटा ताज़ा हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो उसको आराम से क्या कर दिया जाता है, स्लॉटर कर दिया जाता है। ऐसे ही शेयर मार्केट में कुछ फेक न्यूज फैलाई जाती है। आपके मोबाइल पर आ सकता है, ट्विटर पर आ सक, आपके ट्विटर हैंडल पर आ सकता है, कहीं भी मतलब सोशल मीडिया ऐप के ज़रिए आपके मोबाइल पर एक मैसेज भिजवाया जाएगा कि अगर आप इस कंपनी में निवेश करते हो तो इतना रिटर्न मिलेगा, अगर आप यहाँ वो करते हो तो इतना निवेश मिलेगा, इतना रिटर्न मिलेगा निवेश करते हो तो। ये बातें इसमें बताई जाती हैं। और फिर जब आप उस रिटर्न के झांसे में आकर के एक दो बार निवेश करोगे, पहली बार निवेश करोगे, दूसरी बार निवेश करोगे, तो हो सकता है आपका रिटर्न उतना आ भी जाए, लेकिन बाद में सारा निवेश एक साथ करवा करके पूरी कंपनी गायब हो जाएगी। चूँकि आप उसमें से किसी ऑफिस को जानते नहीं, सारा काम ऑनलाइन चल रहा है, इसलिए आपको ये पता लगा पाना बड़ा मुश्किल काम होगा कि ये कहाँ से हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो पहली बात तो यहाँ ये निकल करके आई कि इस तरह के अगर फालतू कोई मैसेज आ रहे हैं, चाहे व्हाट्सएप पर आ रहे हों, चाहे आपकी ईमेल आईडी पर आ रहे हों, या किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर आ रहे हैं, तो उन मैसेजों के चक्कर में हमें नहीं पड़ना है जब तक हम उसकी गहन छानबीन न कर लें।
हमें नहीं पढ़ना है। नहीं तो जो भी आपके पास है क्रिप्टो करेंसी में लगाने के लिए कहा जाता है, इसमें बहुत सारी जगहों पर कहा जाता है। और तो और कई बार ये टर्म उनके लिए भी यूज होता है, pig butchering romance. BBC world में भी एक खबर छपी थी, आई थी कि इसमें इसमें क्या होता है, इसमें आपको जो है वही हनी ट्रैप के जरिए फंसा लिया जाएगा पहले, शादी वादी का झांसा दे करके, और उसके बाद में आपसे पैसे वगैरह मांगे जाएंगे, आप देते जाओगे, सब खत्म होता जाएगा। बस एक दिन आएगा आपसे संबंध खत्म, अब आप पगलाए घूमो। ये भी होता है। मतलब किसी भी तरीके से आपके पैसे को चूसा जाएगा और उसके लिए पहले आपको विश्वास में लिया जाता है पूरी तरीके से। जब आप पूरी तरीके से विश्वास में आ जाते हो तब फिर जो है आपका पैसा फाइनेंस का घपला शुरू हो जाता है और आपसे पैसा वसूलना शुरू हो जाता है। एक खबर इसमें ये भी छप निकल करके आई, हिंदुस्तान टाइम्स की ही रिपोर्ट में आप देखोगे तो समझ में आ जाएगा कि उसमें ये भी कहा गया है कि कई बार लोगों को विदेश बुलाने का झांसा दिया जाता है, वहाँ लोग जाते हैं और जैसे मलेशिया वगैरह में, ये बर्मा में, थाईलैंड में, इन सब जगहों पर, और फिर वहाँ पर नौकरी करने के नाम पर आपको बुलाया जाएगा, फिर बंधक बना लिया जाएगा, फिर आपसे ही मार करके वहीं काम करवाया जाएगा कि आप फेक आईडी क्रिएट करोगे और लोगों से पैसा हड़पोगे और उसके बाद में वो कंपनी के अंडर में आ जाएगा पैसा। जो लोग आपके ट्रैप किए रहेंगे, जो लोग आपको जो है फंसा उसमें किडनैप किए रहेंगे वहीं, और आप फिर वहाँ से निकलने का आपके पास कोई रास्ता नहीं रहता। तो ऐसे भी किसी कंपनी के द्वारा अगर कोई आता है ऑफ़र कि आपको यहाँ जॉब मिल गई है, आप यहाँ आ जाइए, फलाना ढिकाना, दुनिया कंबोडिया वगैरह में ये सब चलते हैं, बर्मा में यहाँ पर चलता है आपका, बर्मा वगैरह में चलते हैं। तो कई ऐसे ये मतलब ईस्ट एशियन कंट्री हैं जहाँ पर कि कारोबार बहुत तेज़ी से फूल फल रहा है, तो इसमें भी नहीं आना है। इसी को ओवरऑल एक टर्म दिया गया है, Pig Butchering. उम्मीद है कि आप इस टर्म को अच्छी तरह समझ गए होंगे और इन खतरों से आप आगाह हो गए होंगे, आप मतलब पूरी तरीके से सजग हो गए होंगे कि इस तरह के इन्वेस्टमेंट्स में फंसना नहीं है। कई बार रिटर्न आ भी जाता है एक दो बार, उसके बाद में फिर जो है आपके ऊपर अटैक होता है। अब मतलब आपका पूरा पैसा एक साथ ही कहीं इन्वेस्ट करा दिया जाएगा और फिर उसको हड़प लिया जाएगा, ले लेगी कंपनी, जो भी जहाँ भी इन्वेस्ट करेंगे वहाँ से गायब हो जाएगा, क्योंकि कंपनी तो है नहीं कहीं, दिखाई तो पड़ेगी नहीं आपको, कहीं इसको ऑफिस भी नहीं, सब ऑनलाइन चल रहा है। ठीक, thank you, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी को भैया दूज की शुभकामनाएं, धन्यवाद।